Hello guys, welcome to my channel hn classes. तो आज हम इस वीडियो में क्या देखेंगे कि Vectors की components किस तरह कैसे निकाले जाते हैं, ठीक है। देखो ध्यान से, अगर सपोज एक vector लिया हमने यहाँ पे, इस vector को बोला ए vector, ओके। तो इसका दो components हम ऐसे ऐसे ड्रॉ कर लेते हैं। अगर ये थीटा है तो इसको हम लिख देते हैं ए कॉस थीटा और इसको हम लिख देते हैं ए साइन थीटा। लेकिन हमें कभी-कभी चीज़ें पता ही नहीं होता है जो लिखते हैं ना। तो यहाँ पे इसको हमने कॉस ही क्यों लिखा, इसको साइन क्यों नहीं लिखा, दैट इज द क्वेश्चन। यहाँ पे साइन क्यों लिखा, कॉस क्यों नहीं लिखा, दैट इज द क्वेश्चन, ठीक है। तो अगर सपोज मैंने एक vector लिया, लेट्स से इसी डायरेक्शन में लिया, तो यहाँ पे इसको थीटा लिया, तो हम इसको क्या लिखेंगे, ए कॉस थीटा, मतलब यानी इसको हमने बोला कॉस कंपोनेंट और इसको क्या बोला साइन कंपोनेंट, ठीक है। तो इस केस में उल्टा क्यों कर दिया, ठीक है, उसी को हम देखेंगे कि एक्चुअल में जिस साइड पे, जिस कंपोनेंट पे थीटा अटैच होते लगा होते उसको हम कॉस कंपोनेंट ही क्यों बोलते हैं, ठीक है। ये तो याद रखने की तरीका होता है ना कि जहाँ पे थीटा अटैच होंगे ऐसे लगा होंगे उसको हम कॉस कंपोनेंट बोलेंगे, ठीक है। देखो ध्यान से, यहाँ पे सपोज ये क्या है, एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम, ओके। इसको हमने एक्स एक्सिस बोला, इसको वाई एक्सिस बोला। तो ये है एक vector, ऐसे ड्रॉ किया हमने, ओके, इसको बोल दिया ए vector. अभी देखो हमें क्या चाहिए, ये कंपोनेंट चाहिए सपोज। तो हम क्या करेंगे, सपोज इस साइड से हमने क्या किया, एक टॉर्च लाइट ऐसे ऑन किया, तो इस टॉर्च लाइट की रोशनी की वजह से इसका, इस vector का एक शेडो पड़ेंगे, यहाँ पे फॉल करेंगे, है ना। तो इस एक्सिस पे इसका जो शेडो होंगे ये होंगे, ठीक है। तो ये जो एक्सिस पे, ये जो वाई एक्सिस है, इस वाई एक्सिस पे इसका शेडो है, तो बेसिकली इसको हम बोलेंगे वाई कंपोनेंट, ठीक है। तो वाई कंपोनेंट क्या होंगे, shadow of the vector, okay. यहाँ पे लिख देता हूं मैं shadow of a vector, okay, in the Y axis, जिसे हम क्या बोलेंगे, वाई कंपोनेंट, ठीक है। ठीक उसी तरह अगर ऊपर से एक टॉर्च लाइट मारे तो क्या होंगे, इसका शेडो फॉल करेंगे कहाँ पे, एक्स एक्सिस पे, ठीक है, इतना तक। तो this is the x component, okay, इसको हम बोलेंगे एक्स कंपोनेंट, यानी shadow of a vector in the x axis, ठीक है। तो अगर हम इस एंगल को थीटा कंसीडर करें तो ये जो कंपोनेंट है इसको हम क्या बोलेंगे, ए कॉस थीटा, ठीक है। क्यों बोलेंगे a cos theta, sine theta क्यों नहीं बोलेंगे, उसी को देखना है, है ना, ओके। तो देखो ध्यान से, अगर ये जो देखो ये जो ट्रायंगल है ये राइट एंगल ट्रायंगल है, है ना, तो इसमें हम ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज लगा सकते हैं। लेट्स से यहाँ पे हमने कॉस थीटा लगाया तो क्या मिलेंगे, बेस बाय हाइपोटेन्यूज, ठीक है। तो यहाँ से आप लिख सकते हो कि cos theta is equal to जो बेस है, बेस कितना होंगे, this is the base, base को हमने क्या बोला, एक्स कंपोनेंट, तो हम लिख सकते हैं एक्स कंपोनेंट, ओके, तो हाइपोटेन्यूज क्या है, ये जो लेंथ है यही तो हाइपोटेन्यूज है, और इस लेंथ को हम क्या बोलेंगे, ए vector के मैग्नीट्यूड, जिसको हम क्या लिख सकते हैं, ए vector के मैग्नीट्यूड। तो यहाँ से यहाँ तक की लेंथ कितना है, ए vector के मैग्नीट्यूड, और इसको बेसिकली हम लोग सिर्फ ए लिख देते हैं, ठीक है। मैग्नीट्यूड साइन इधर उधर ऐसे मॉड्यूलस नहीं लगाते हैं। तो यहाँ पे जो एच होंगे, इस एच की जगह पे हम लिख सकते हैं ए। तो यहाँ पे कॉस थीटा लिख दिया, तो हम लिख सकते हैं x component is equal to a cos theta, ठीक है। तो ये जो एक्स कंपोनेंट है इसका वैल्यू कितना होंगे, ए कॉस थीटा। तो वही कारण है कि जहाँ पे थीटा अटैच होते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, ए कॉस थीटा। ठीक उसी तरह इस वाई कंपोनेंट को अगर निकलना है तो हम क्या करेंगे, ऐसे ड्रॉ करेंगे एक लाइन, है ना। तो ये 90 डिग्री है, 90 डिग्री होने से हम क्या कर सकते हैं, हम ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज लगा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे इसको भी सॉल्व करके देखते हैं वाई कंपोनेंट कितना आएंगे, है ना। तो देखो ये जो ट्रायंगल है, ये, ये ट्रायंगल है ना, ओके। तो इस ट्रायंगल में अगर हम ट्रिगोनोमेट्रिक रेशियोज लगाए, ठीक है, कॉस थीटा ही लगा देते हैं, क्या मिलेंगे, cos theta will be how much, cos theta will be base by hypotenuse, ठीक है। तो बेस की वैल्यू कितना है, तो ये जो ट्रायंगल है इसके लिए बेस कौन सी होंगे, ये होंगे, इसको हम क्या बोलेंगे, वाई कंपोनेंट, ठीक है। तो base will be y component, okay. तो हाइपोटेन्यूज कौन सा होंगे, ये होंगे, है ना। तो इसके लेंथ को हमने क्या बोला, ए, ओके, यानी मैग्नीट्यूड ऑफ ए vector. तो यहाँ पे देखो थीटा जो यहाँ पे मैंने लिखा है इसका मीनिंग ये थीटा है, ये तो नहीं लेना है हमें, तो इस थीटा को लेना है, ठीक है। ये कितना होंगे, ये एक्चुअल में 90 माइनस थीटा होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे इस थीटा की जगह पे हम क्या लिखेंगे, 90 माइनस थीटा, ठीक है। तो इस ट्रायंगल में हमने क्या किया, कॉस 90 माइनस थीटा को लिया and that become how much, y component by a, ठीक है। तो अभी देखो cos 90, cos 90 minus theta का वैल्यू कितना होता है, साइन। इसको कैसे फाइंड करते वो भी मैं समझा देता हूँ, देखो ध्यान से। सपोज ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट है ना, ओके, तो cos 90 माइनस थीटा है ना, जब आप 90 देखोगे, जब भी 90 देखोगे तो आप क्या करोगे, इसको साइन कर दोगे, ठीक है, साइन थीटा लिख दोगे। सिमिलरली अगर यहाँ पे साइन 90 माइनस थीटा होता तो आप साइन को कॉस कर देते। तो अभी यहाँ पे माइनस होंगे या प्लस होंगे उसी को देखना है। ध्यान से देखो, ये जो ASTC रूल है ना, इसके हिसाब से, इसके हिसाब से यहाँ पे साइन पॉजिटिव होता है, यहाँ पे सब कुछ पॉजिटिव होता है, ठीक है। तो cos 90 माइनस थीटा यानी cos 90 minus theta, okay, cos 90 इधर गया, माइनस थीटा इधर वापस, ओके। तो इस क्वाड्रेंट में cos 90 माइनस थीटा फॉल करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली इस क्वाड्रेंट में हर कोई क्या होता है, पॉजिटिव, तो ये क्या होंगे, पॉजिटिव थीटा। तो cos 90 minus theta will become sin positive theta, okay. तो ये लिख दिया हमने, ओके। तो यहाँ से आप लिख सकते हो y component is equal to a sin theta, देखो आ रहा है कि नहीं। ओके, तो इसको हम बोल सकते हैं, ये जो y कंपोनेंट है इसको हम बोलेंगे a sin थीटा। तो वही करते हो ना आप कि इसका जो ये कंपोनेंट होंगे, इस कंपोनेंट को आप क्या बोलते हो, अगर ये थीटा होंगे तो इसको बोलोगे a sin थीटा, ठीक है, और इसको क्या बोलोगे a cos थीटा। सिमिलरली अगर हम एक फैक्टर इस डायरेक्शन में, तो ये दो कंपोनेंट्स होंगे, है ना, तो अगर ये थीटा होंगे इसको हम बोलेंगे a cos थीटा, ये अगर a होंगे तो, अगर इसको b लिखा तो क्या करोगे, इसको लिख दोगे b cos थीटा, और ये क्या होंगे b sin थीटा, ठीक है, आया समझ में? यस, इजी है, गुड। तो अगर आपको इस टाइप की, इस तरह की छोटी-छोटी कॉन्सेप्ट्स और चाहिए, ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक जरूर करना, ठीक है, और दोस्तों के साथ शेयर कर देना, क्या ही है। ओके, ठीक है, थैंक यू।